तो व्हाट्सअप ब्यूटीफुल पीपल क्या हाल चाल and welcome back to my YouTube channel yourownkhansama. तो कैसी है अपनी YouTube family? And as usual I am back with a new video. And आज जो रेसिपी हम लोग बनाने जा रहे हैं दिस इज़ समथिंग डिफरेंट, क्योंकि आप अगर डेली लाइफ में Poha खा खा के परेशान हो चुके होंगे तो इस मतलब परेशानी को दूर करने के लिए आज मैं एक नया रेसिपी लाया हूँ जो कि है पोहे के cutlets. बनाने में बहुत आसान है, खाने में भी टेस्टी है। तो चलो फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड वीडियो के स्टार्टिंग पे लाइक ठोक देना एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर दो। अब बाकी सारा काम म्यूज़िक का बात करते हैं हम लोग, तो चलो। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, पोहे को धो लेना है। तो मैंने यहाँ पे दो कप Poha लिया है और जिसमें अभी पानी डाल के इसे अच्छे से धो लेना है। और धोने के बाद जो एक्स्ट्रा पानी है उसको फेंक दें एंड इस पोहे को कम से कम पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए साइड में रख दें। बस, तो चलो पंद्रह मिनट हो चुका है। तब तक एक बोल पे मैंने दो उबले हुए आलू लिए हैं एंड इसमें जा रहा है सोक Poha जो हमने पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने दिया था। अब इसमें जाएगा एक मीडियम साइज़ का प्याज कटा हुआ, एक हरी मिर्च कटा हुआ और धनिया पत्ता अपने हिसाब से लेना आप, और दो चम्मच जाएगा इसमें कॉर्नफ्लावर और एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर फॉर कलर। और अब इसमें जाएगा एक चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर और salt according to your taste. अब लास्ट में इसमें जाएगा गरम मसाला एक चम्मच और एक चम्मच अमचूर पाउडर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इस्तेमाल करें और अगर ना चाहें तो ना करें, ये आपके ऊपर है। अब सारे चीज़ों को अच्छे से हमें मिला लेना है। मिलाने के बाद मतलब कितना देर तक इसको मिलाना है, जब तक ये एक डो जैसा फॉर्म में ना आ जाए। अब इसमें डलेगा एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। एक्चुअली ये मैं डालने के लिए भूल गया था तो अभी डाल दिया, तो आपको पहले ही डाल देना है। ये देखो बिल्कुल अपना Poha जो है डो टाइप होकर तैयार है। अब इसको क्या करना है, हमें रेस्ट करने के लिए देना है कुछ देर के लिए। और इसको रेस्ट करने के लिए दे के हम लोग तब तक यहाँ पे बना लेते हैं स्लरी। स्लरी के लिए यहाँ पे दो चम्मच कॉर्नफ्लावर चाहिए और एक चम्मच ऑल पर्पज़ फ्लावर या मैदा। एंड इसमें जाएगा पानी। पानी डालने के बाद आपको अच्छे से इसको मिलाना है। देखना है कि फ्लोइंग कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसा ही रहे, ज़्यादा गाढ़ा मत करिए। एंड दूसरी तरफ हमारे पास ब्रेड क्रम्स तैयार ही है। तो चलिए अब पंद्रह मिनट का रेस्ट ख़त्म है अपना फिर से ये पोहे का। तो तब तक मैंने अपने हाथ में थोड़ा सा तेल ले लिया है क्योंकि हाथ में चिपकता है, तो तेल अब बिल्कुल इस्तेमाल करें। एंड अब इसमें छोटे छोटे पीसेस कट करके इससे हम पोहे को कटलेट का शेप दे देंगे, बिल्कुल ऐसे। और एक मैं आपको बना के दिखा देता हूँ, बिल्कुल ऐसे ही छोटा सा एक पीस लें एंड उसको हाथ से ऐसे दबा दबा के बिल्कुल कटलेट का शेप दे लें। ये देखिए, बिल्कुल इस तरह से। बिल्कुल आराम से करें, कोई दिक्कत नहीं है। ये Poha इसमें है, इसीलिए ये ज़्यादा पतला नहीं बनता तो टूटने का कोई डर है नहीं। एंड ये देखिए, सारे पीसेस मैंने तैयार कर लिए हैं। अब क्या करना है, अब बाकी सारे काम हमें ख़त्म करने हैं, तो करते हैं चलो असेंबलिंग। तो असेंबलिंग करने के लिए यहाँ पे हमारे पास है पहले तो स्लरी, उसके बाद है ब्रेड क्रम्स एंड अपने कटलेट के पीसेस। अब क्या करना है, कटलेट के एक पीस को इधर ऐसे स्लरी में डुबाना है एंड एक्सेस जो स्लरी है उसको झाड़ लेना है एंड फिर इसको इसे कटोरे में डाल के आराम से ऐसे चलाना है। तो इससे क्या होगा, आपको एक हाथ स्लरी में और एक हाथ ब्रेड क्रम में ऐसा करने का कोई ज़रूरत है नहीं, क्योंकि आप ऐसे ही अगर इसको उछाल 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 के अच्छे से कोट कर लेंगे तो आराम से हो जाएगा। एंड इसको डबल कोट करने की कोई ज़रूरत है नहीं, क्योंकि यहाँ पे हम लोगों ने मतलब Poha तो पहले से ही डाला हुआ है, तो पहले से ही बहुत ज़्यादा क्रिस्पी ये बनेगा। ये देखिए सारे पीसेस हमने तैयार कर लिया है। एंड इसको फ्राई करने से पहले पाँच मिनट के लिए आप ऐसे एक बार रेस्ट करने के लिए दे दें। एंड अब इसको फ्राई करने की बारी, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा तेल मैंने इस्तेमाल नहीं किया है। आप चाहो तो इसको डीप फ्राई कर सकते हो बिल्कुल आराम से। एंड बिल्कुल इसको ऐसे तेल उछाल उछाल के मैं ऐसे फ्राई कर रहा हूँ। आप अपने हिसाब से फ्राई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। ये देखिए अपना जो कटलेट है बन बन के बिल्कुल तैयार है। जब ऐसा कलर का हो जाए तब आपको इसको तेल से अलग कर लेना है। नाउ और कटलेट इज़ रेडी. अभी क्या करना है, इसको सर्व करेंगे तो सर्विंग प्लेट पे मिलते हैं। चलो।